मुख मंत्री द्वारा आयोजित सतना के पिछड़ा वर्ग महाकुम के लिए रिवा वसाउनर्स एसोशियेशन नहीं देगा बसें स्टी असी एक्ट का हो रहा विरोध परिवहान ने मांगी हैं बसे आगामी 18 सितंबर को मुख मंत्री द्वारा सतना में आयोजित किये गए पिछड़ा वर्ग महाकुम को लेकर सियासी गत्विधी तेज हो गई है इस महाकुम में एक लाख लोगों के पहुचने वा पहुचाने का टारगेट रखा गया है लोगों के आवागमन की बवस्था के लिए परिवहन प्रशाशन ने रिवा और सतना के बस मालिकों का सहयोग मांगा है इस मामले में हम आपको बता दें की सतना बस एसोशेशन ने दो दिन पहले ही फैसला ले लिया है कि वे प्रसाशन को बसे नहीं देंगे इस बात की भनक लगते ही रिवा के बस एसोशेशन ने सतना वालों के सुर में सुर मिलाते हुए प्रसासन को महाकुम में कारिकर्ताओं को पहुचाने वास्ते बस ना मुहया कराने का नर्णय ले लिया है। इसमें रिवा से 200 बसें, सतना से 400 बसें, सीधी से 100 बसें, पन्ना से 50 बसें मागी गई हैं। यहां यह बताना आवश्यक है कि सतना के बस एसोशेशन ने परिवाहन विभाग के पत्र को पहले ही यह कहते हुए ठुकरा दिया था कि केंडर और राज्य सरकार जब तक स्टी अस पिछड़ा वर्ग महाकुम्ब के सफल होने की स्थिती भी कमजोर होती हुई दिखाई दे रही है। आईए सुनते हैं क्या कह रहे हैं रिवा बस एसोशेशन के पदाधिकारी। इसलिए हम नहीं दे रहे हैं आज की बढ़ती हुए डीजल और पिट्रोल के डीजल और महगाई में इस बियर पार्ट से फरकार ने ऐसे कुछ भी नहीं किया पिछले तफालों से कि बफ कोई हीत हो बफ आपरेटर का कोई हीत हो। केबल बफों का सोफड किया है। इसलिए हम लोगों ने भी इस एक्त के चलते हैं और पाफ की पिक्षा के चलते हैं। हम लोगों ने बस देने से इंकार कर दिया है। हमारे एक्ता कर दिया है। यह कारकम सतना में होना है, सतना बस देने समाना कर दिया है। और उनी के मजब हमने अपनी एक्ता दिखाते हुए रीवा बस देने से इसोशेशने भी कल पंदरा तारी को अपनी यून आफिन बैठ के ताय किया है कि हम भी उनके साथ हैं और हम उस कारकरम के कोई बस नहीं क्या वजा है। यह वजा है हम अपने सतना बस देने साथ में हैं। यह है हम उनके साथ में है। कोई पॉलिटिकल रिजान? नहीं कोई पॉलिटिकल रिजान किस बात का है।